दक्षन एशिया आज भी गरीबी, तेजी से बढ़ती जनसंख्या और लैंगीक असमानता जैसी समस्याओं से जूज रहा है। इन सारी समस्याओं के पीछे एक बड़ी वज़ा है निरक्षर्ता। आंकडों के मताबिक दक्षन एशिया में हर तीन में से एक वयसक निरक्षर है और सब को शिक्षा महिया कराना अब भी एक बड़ी चुनौती है। दक्षन एशिया में साक्षर्ता, शांती और विकास के लिए परसपर सहयोग बढ़ाने के मुद्धे पर शनिवार को नई दिल्ली में एक अंता रास्ट्रिय सम्मेलन का आयोजन किया गया। उपर राश्ट्रपती मुहम्मद हामिद अंसारी ने सम्मेलन के दौरान कहा कि हमारे समाज में सामाजिक और आर्थिक बडलाओ लाने के लिए शिक्षा और साक्षर्ता बहत जरूरी है। South Asia is confronted by these very challenges. Hence, the importance of education and literacy in bringing about social and economic transformation of our societies cannot be overstated. केंद्रिय मानव संसादन विकास मंतरी M.M. पल्लम राजु ने दक्षिन एशिया क्षित्र से निरक्षर्ता दूर करने और सबको शिक्षा महया कराने के लक्षे को हासिल करने के लिए सभी देशों से सामुहिक प्रयास करने की अपील की. वहीं अफगानिस्तान के शिक्षा मंतरी ने दक्षिन एशिया में शांतिपुर्ण सहस्तित्व के लिए शिक्षा, विज्ञान और तक्नीक में और अधिक निवेश की बात कही. ओज viewers बहुत cable युदा भारत का साक्षर भारत मिशन दुनिया का सबसे बड़ा वयस का साक्षरता का इसक्रम है और इसके तहट 2017 तक 7 करोड निरक्षर वयसकों को साक्षर बनाने का लक्ष रखा गया है जिन में महिलाओं की संख्या 6 करोड है अब तक 2 करोड से अधिक वयसकों को इस कायरकम के तहट साक्षर घोशित किया गया है उप रास्ट्रपती ने दो करोड में साक्षर वयस्कों को साक्षरता प्रमानपत्र प्रदान किया निशान स्वारब डीडी नीउस दिल्ली